चर्चित स्थान चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको घुमाएंगे वाशिंटन, डीसी में लिंकन मिमोरियल देश के सोलहवे राष्ट्रपती अबराहम लिंकन को संयुक्त राज्य अमेरिका में एक राष्ट्रिय स्मारक द्वारा सम्मानत किया जाता है जिसे लिंकन मिमोरियल कहा जाता है यह वाशंटन, D.C. में नेशनल मॉल के पशीमी छोड पर वाशंटन स्मारक के सामने स्थित एक नवशास्त्रिय मंदिर है स्मारक की अवधारणा हिन्री बेकन नेकी थी विशाल लिंकन मेमोरियल, जो नेशनल मॉल के पश्चिमी छोड पर रिफ्लेक्टिंग पूल पर हावी है, इसके केंडर बिंदू के रूप में कार्य करता है समारक तक पहुँचने का सबसे अच्छा तरीका पूल से, वाशिंग्टन समारक और द्वितिय विश्व युद्ध के समारक के बगल में है यह आपको रिफ्लेक्टिंग पूल के किनारे तक ले जाएगा, एक शांदा अक्षेत्र जो हमारे देश के सबसे प्रतिष्थित राष्ट्रपतियों को सम्मानित करने वाले भव्य समारकों को सबसे अच्छी तरह से उजागर करता है समारक की यात्रा करें और इसका विस्तार देखें जब आप सामने खड़े हूँ, तो हरियाली से गिरे सुन्दर संद्मर्मर के स्तंभों पर एक नजर डालें, जो एक डिजाइन का हिस्सा है जो प्राचीन ग्रीक मंदिरों से प्रभावित था राश्ट्रपती लिंकन के निधन के समय प्रतेक 36 कॉलम संग में एक राज्य से मेल खाते हैं समार 800 फीट लंबा, 190 फीट लंबा और 119 फीट चौड़ा है जैसे ही आप इंटीरियर की सीवी चड़ते हैं, उपर देखें दीवार पर एक शिलालेक में लिखा है, इस मंदिर में, जिन लोगों के लिए उन्होंने संग को बचाया, उनकी दिलों में अबराहम लिंकन की स्मृती हमेशा के लिए सनरक्षत है बयान राष्ट्रपती अबराहम लिंकन के 19 फूट उचे, 175 टन के स्मारक से घिरा हुआ है, जो राष्ट्र के मौल को देखता है कि उन्होंने बचाने और एक चुट होने के लिए इतनी बहादुरी से लड़ाई लगी मूर्ती को तराशने वाले डैनियल चेस्टर फ्रांच ने ग्रिहयुद के दोरान लिंकन को राजसी और प्रतिष्थित दिखाने का प्रयास किया हाला कि स्मारक को कई वर्षों के लिए स्वीकृत किया गया था लेकिन निर्मान 1914 तक शुरू नहीं हुआ था और इसे 1922 तक सार्वचनिक नहीं किया गया था प्रतिमा के बाई और वह जगह है जहां आपको दगेट्स बगेड्रेस मिलेगा जो अमेरिकी इतिहास के सबसे प्रसित पर्तों में से एक है अमेरिकीयों को प्रेरित करने के लिए पते का हर अक्षर ठीक उसी तरह दीवार पर लिखा है जैसा कि 1863 में था आपको लिंकन की दूसरे उद्धातन भाषन की संपूर्णता मिल सकती है जो उनकी निधन से कुछ महीने पहले मार्च 1850 में दिया गया था लिंकन मेमोरियल साल के हर दिन 2400 घंटे पहुंचा जा सकता है रोजाना सुबह साध्य 9 से रात 10 बजे तक रेंजर ड्यूटी पर रहते हैं समारक तक जाने का सबसे सुविधा जनक साधन मेट्रो रेल या मेट्रो बस हैं देश की राजधानी में आने वाले प्रतेक आगंतुक को संयुक्त राज्य अमेरिका के सोलहवे राष्ट्रपती के सम्मान में बनाए गए भव्यस मारक को देखना चाहिए वीडियो देखते रहो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा चर्चित जगहों पर हमारे पास 200 से अधिक वीडियो हैं लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें देखते रहें